जैसा कि आप सभी जानते हैं आज देशी नहीं समूचा विशुर एक बहुत ही गंभीर संकट से गुजर रहा है वो संकट है कोरोना वाइरस का संक्रमण जिससे बचाओ के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने भी लखनव समेत कई जिलों में तीन दिनों का लॉकडाउन घुसित किया है संक्रमण और न भैले इसके लिए ये बहुत जरूरी है कि आम जंद तब तक अपने घरों से न निकले जब तक की कोई बहुत बड़ी आवशकता न हो सरकार के इस आदेश का पालन करवाने के लिए चप्पे चप्पे पर पुलिस करमी अपनी ट्यूटी पर मुस्तहद हैं अपने प्राणों की परवाह किये बगएर इसी कली में इंडिया 24 इंटू 7 लाइफ टीडी की टीम पहुंची उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव के राजाजी पुरम परिछेतर से जुड़े हुए मिल एरिया छेतर में जहां हमारी मुलाकात हुई मिल एरिया चौकी प्रभारी अर्विंद सिंग और उनकी पुलिश टीम से जो की कोरोना वाइरस के फैलते हुए संक्रमर से जान की परवाह किये बगएर आम जन के हितों के लिए ड्यूटी पर मुस्तायद मिली आईए जानते हैं छेतर के हालाद चौकी प्रभारी अर्विंद सिंग जी से कैमरा मैन अतुल अगरवाल के साथ पवंद्र पाठी इंडिया 24 इंटू 7 लाइब टीवी लखनव तो जैसा कि आप सभी जानते हैं उस्तरप्रदेश में उस्तरप्रदेश की राजधानी में भी इस समय टूटल लॉगडाउन का समय आचुका है टूटल लॉगडाउन किया गया है हम आ गये है उत्तर प्रदेश के राजधानी लखनव के राजजी प्रम परशेत्र में यहां पर मिल एरिया चौकी के छेत्र में जहां पर काफी मात्रा में सन्नाटा देखा जा रहा है लोग आवागवन भी काफी अत्तक बंद है और हमारी पुलिस टीम पूरी तरह से मुस्तैद है लॉक वैसे पूरी पूरी पुलिस टंटेंड मिल एरिया चौकी की पूरी तरह से यहां कि सुरच्च्छा के लिए यहां जंताली सुरच्छा के लिए मुस्तैद दिखाए पड़ रह iets हमारे साथ में उपस्तीत है अर्फिन जी अर्विन जी जो कि यहां पर चौकी परादधिव ह पालन कर रहे हैं, लोगों को इस फ़ला दे रहे हैं कि आप घर से मत निकलिए, सायोग करिए, घर से ना निकलना आपके लिए बेहतर होगा, ज़रूरी आवस्यक सामानों की जो गाडियां हैं वहान हैं, उसको हम लोग जाने दे रहे हैं, कोई खाने पिने की चीज़ हैं, बा हो यहां फाल्तु घूम रहे हैं, या कहीं भी जाने का प्रयास कर रहे हैं, बने रहे हैं लगातार इंडिया 24 में लाइटीमी से कैमरा मैं अतुल लगरवाल के साथ कवांतर पाठी, तो यह थी इस वक्ति कोछ बड़ी खबर आगे कि तमाम बड़ी खबरों के ने जुड़ प्रत्त.